हेलो एवरीवन, स्वागत है फिर से। आई होप कि पिछला दोनों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरह ये ये मेरा तीसरा वीडियो है इस सीरीज़ का, तो आप लोग देखिए, जो कि एक L T stay set पे बेस्ड है। तो आप लोग इस वीडियो को देखिए, एंजॉय कीजिए और जो इसमें अच्छा लगे वो हमको बताइएगा और जो ख़राब लगे वो भी बताइएगा। Thank you. आज का topic है कंप्लीट stay set. अब ये होता क्या है पहले इसके बारे में जानते हैं। ये एक ग्रुप है सभी जीआई मटेरियल का, जो कि एक arrangement फॉर्म में रहते हैं, जो एक टें, टेंशन में पोल को खड़े हो रखने में सहायता प्रदान करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जहाँ से हम लाइन स्टार्ट करते हैं तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में टेंशन बनता है, या फिर कहीं तार को मोड़ मोड़ते हैं पोल के सहारे पे तो वहाँ टेंशन बनता है, जहाँ इंड करते हैं तो वहाँ टेंशन बनता है। तो इसी वजह से वो टेंशन की वजह से पोल झुक ना जाए, इसी वजह से हम वहाँ stay देते हैं, जो कि पोल को खड़े रखने में सपोर्ट करता है। ठीक है, आगे हम इस बात पे विस्तार से चर्चा करेंगे। पहले हम जान लेते हैं कि stay set में क्या-क्या चीज़ लगते हैं जो एक stay को कंप्लीट करता है। तो पहला है anchor rod, दूसरा anchor plate, तीसरा turn buckle, चौथा आई बोल्ट, पांचवा थिम्बल, छठा stay wire और सातवां guy insulator. अब हम चर्चा करते हैं anchor rod और anchor plate के बारे में, जो पहला आइटम है anchor rod. ये भी एक जीएस मेटल का बना होता है, इसका डायमीटर होता है M16 और ये अठारह सौ एम एम लंबा होता है। ठीक है, एक, एक सिरा चालीस, एक सिरा निचला सिरा उस पर चालीस एम एम का ट्रेड होता है, मतलब चालीस एम एम ट्रेडिंग की जाती है, और ऊपरा सिरा पे एक गोलाकार होता है, उसके अंदर की जो गोलाई होती है वो चालीस एम एम की होती है। और अपने M16 के नीचे देख रहे होंगे कि स्क्वायर जैसा बना हुआ होगा, वो उसका स्क्वायर प्लेट है और वो चालीस मीटर, चालीस एम एम लंबा, चालीस एम एम चौड़ा और छः एम एम मोटा होता है। एक नीचे आपका नट बोल्ट दिया रहता है। ठीक है, अब, अब बात करते हैं anchor plate की। तो ये इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, इस, ये भी जीएस मेटल का बड़ा होता है और इसकी लंबाई होती है दो सौ एम एम, चौड़ाई दो सौ एम एम और ऊंचाई छः एम एम, और बीच का जो होल होता है वो अठारह एम एम का होता है। ठीक है, आगे बात करते हैं turn buckle पे। अब turn buckle और आई बोल्ट। अब आई बोल्ट के बारे में जानते हैं। ये जो नीचे जो टर्न ऊपर, सबसे ऊपर वाला जो आइटम है वो turn buckle है और नीचे वाला आइटम जो गोल है एक मतलब anchor rod की तरह, वो है आपका आई बोल्ट। तो आई बोल्ट की बात करते हैं तो आई बोल्ट चार सौ पचास एम एम लंबा होना चाहिए और जी M16 का ये बना होना चाहिए, इसका जो डायमीटर होता है। और इसका जो थ्रेडिंग होती है वो तीन सौ मीटर की होती है। ये ड्राइंग में आपको दिया हुआ था, जूम कर देते हैं, देखिए ये तीन सौ एम एम की इसकी थ्रेडिंग है। ठीक है, और ये इसकी लंबाई हाँ ये तीन सौ एम एम की ट्रेडिंग हो गई। और इसका जो निचला सिरा जो गोलाकार है उसके अंदर का ये चालीस एम एम का है, ठीक है। अब बात करते हैं turn buckle की। turn buckle भी साढ़े चार सौ एम एम लंबा होना चाहिए और एक सौ अस्सी एम एम चौड़ा होना चाहिए। और इसके नीचे जहाँ पे तीन सौ लिखा है उसके नीचे एक एम एस पट्टी पट्टी लगी होती है जो पचास इंटू सिक्स का होता है, छः एम एम इसकी मोटाई होती है, ठीक है। आगे बात करते हैं थिम्बल की। ये भी जी एस सीट से बनी होती है, जिसकी लंबाई चौड़ाई और मोटाई होती है। लंबाई होती है पचहत्तर एम एम की, चौड़ाई होती है बाईस एम एम की और मोटाई होती है आपकी बाईस एम एम की। आप देख रहे होंगे एल मतलब एल मतलब लेंथ इतना लंबा होता है सेवेंटी फाइव एम एम का। ए हो गया आपकी चौड़ाई अंदर की कितना चौड़ा होता है वो हो गया फोर्टी एम एम की, और बी इसकी मोटाई जो होती है वो बाईस एम एम की होती है। और ये भी एक पतले वन पॉइंट फाइव एम एम की पतली सीट से बना होता है। अब आगे बात करते हैं stay wire की। तो stay wire हर stay के लिए अलग अलग यूज़ करते हैं, जैसे थर्टी थ्री के we line में उसमें अलग stay wire का यूज़ करते हैं, इलेवन के वी के लिए अलग stay wire का यूज़ करते हैं और एल टी के लिए अलग stay wire का यूज़ करते हैं। पहले इलेवन के we line और एल टी के लिए एक ही टाइप के stay का stay wire का यूज़ होता था, लेकिन अब अलग अलग होती है। पहले तो seven S to eight stay wire use होता है आपका थर्टी थ्री के we line के लिए, seven S to ten use होता है आपका इलेवन के we line के लिए, और seven S to twelve use होता है एल टी लाइन के लिए। और जो जी आई वायर का जो साइज होता है वो two point five M M होता है। और ये क्या है कि एक stay wire जो होता है वो जी आई स्टील का बना होता है और एक तार के ऊपर छः तार आपस में एक दूसरे से लिपटे होते हैं, ठीक है। मतलब सात तार मिलके एक बार, तो इसका करने का मतलब हो गया seven S W G, seven upon twelve S W G का मतलब हो गया सात तार और two point five M M का, ठीक है। आगे बात करते हैं guy insulator के बारे में। तो टाइप ऑफ इंसुलेटर, ये एक टाइप का इंसुलेटर होता है। इसका डायमेंशन जो होता है ninety into sixty five M M का होता है और इसके अंदर जो होल होता है वो सोलह एम एम का होल होता है। अब इसका मिनिमम फॉलिंग लोड होता है फोर्टी फोर के एन का, ठीक है। आगे बात करते हैं stay arrangement का। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है कि हम एक stay को सेट कैसे करते हैं या फिर कहीं पोल पे stay हम लोग कैसे लगाते हैं। तो इसके गड्ढे का साइज जो होता है, जो यहाँ आप देख रहे हैं, पाँच सौ बाई पाँच सौ का गड्ढा होता है, मतलब पाँच सौ मीटर, पाँच सौ एम एम लंबा और पाँच सौ मीटर चौड़ा एक गड्ढा करते हैं। उसमें stay rod डालते हैं और उसमें कंक्रीटिंग करते हैं, हाफ कंक्रीटिंग, मतलब सोलह सौ का गड्ढा, मतलब अठारह सौ का रड, सोलह सौ का गड्ढा हुआ, इसमें आठ सौ कंक्रीटिंग की और जो बाकी रिमेनिंग आठ सौ होता है उसमें मिट्टी फिलिंग कर देते हैं। और जो कंक्रीटिंग का ग्रेड होता है वो M10 ग्रेड होता है, मतलब one S two two S two four का ग्रेडिंग करते हैं, मतलब, मतलब ये करते हैं, कंक्रीट करते हैं। और ये जो ऊपर का छड़ का जो गोलाकार हिस्सा है वो 200 सौ एम एम धरती के बाहर रहता है, मतलब ऊपर रहता है, मतलब ग्राउंड लेवल से ऊपर रहता है, ठीक है। अब इस ड्राइंग पर चर्चा करते हैं।
अब जो stay है, अब stay का जो ऊपर में आप देख रहे होंगे यहाँ पे stay का जो ये दिखा मतलब ये दिया हुआ है stay क्लैंप। तो stay क्लैंप की एक निश्चित दूरी अपने अकॉर्डिंग लगाते हैं, जैसे 500 सौ एम पे भी लगाते हैं, 300 सौ एम पे भी लगाते हैं, वो अकॉर्डिंग टू ऊपर क्या सामान मटेरियल लगा है, वो कितनी दूरी पे लगा है, उसके हिसाब से उसको सेट करते हैं, ठीक है। उसके नीचे अब वो ऊपर में देखिए turn buckle लगाए एक और आई बोल्ट लगाए हैं, और नीचे में यहाँ पे एक थिम्बल लगा के और उसको मतलब जी आई वायर को सेट किए हैं stay wire को। अब जो guy insulator की दूरी होती है वो धरती से तीन सौ तीन हज़ार पचास एम एम की दूरी पर होनी चाहिए, ठीक है। अब जो ये दूरी है, मतलब जो stay, अब जूम करके दिखा रहा है आपको, ये जो दूरी है पोल से stay के बीच की दूरी है, आप इसको ये उसके एंगल पे डिपेंड करता है कि कितने एंगल पे आप stay लगा रहे हैं, ये एंगल पे, एंगल आर पे, ठीक है। अब अगर आपको ऐसे डिस्टेंस निकालना हो तो आप टेन थीटा का फॉर्मूला लगा के डिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक। ये थी कुछ ज़रूरी stay के बारे में। अब आगे बात करते हैं कि अब stay यूज़ हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं। तो जहाँ टेंशन है, आप देख रहे हैं ट्रांसफार्मर के पास से तार खींच रहे हैं तो ट्रांसफार्मर के पास एक ट्रांसफार्मर ऑलरेडी टेंशन बनेगा, तो टेंशन नहीं बने इसी वजह से stay दिए हैं जो पोल झुकने नहीं देगा। दूसरा है यहाँ पे, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे टर्न है, तो घर के यहाँ पे टर्न है तो ऑलरेडी अगर तार ऐसे खींचेंगे तो पीछे अपोजिट डायरेक्शन में लो फोर्स पर लगेगा, तो इसी वो stay को कहीं मतलब पोल को कहीं हिलने नहीं दे, इसीलिए वहाँ stay लगाते हैं। और लास्ट हो गया आपका इंड पोल। अब इस घर पे देख रहे होंगे यहाँ पे इंड, यहाँ पे इंड पोल पे एक stay लगाते हैं। तो बेसिकली यूज़ stay का हम लोग करते हैं टर्न पे, जहाँ स्टार्टिंग पॉइंट होता है तार का खींचने का वहाँ पे, और जहाँ एंड पॉइंट होता है तार ख़त्म करते हैं वहाँ पे, या कहीं पे मोड़ है तो वहाँ पे। इन तीन चार जगह stay का बेसिकली यूज़ होता है। अब बात करते हैं कि इंटरव्यू में पूछने क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं stay के बारे में। तो stay के बारे में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं कि stay तार आप कितना देंगे किसी कॉन्ट्रैक्टर को, अगर आप तार इशू करते हैं, या मतलब एक stay में कितना वायर लगता है, मतलब कितना केजी वायर लगेगा, तो वो आप पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से निकाल सकते हैं कि एक stay में कितना तार लगेगा। जनरली एक stay में आपका ढाई से तीन केजी के बीच में तार लगता है, अगर ट्वेंटी से थर्टी डिग्री के बीच का एंगल हो तो। लेकिन ये है सेवन एस टू ट्वेल्व के लिए, ठीक है। और दूसरा दूसरा क्वेश्चन होता है कि कंक्रीटिंग हम लोग किस ग्रेड का करते हैं, तो M10 ग्रेड का one S two two S two four का, ठीक है। और तीसरा आपका क्वेश्चन होता है stay को लेके कि हम लोग कितना दूर कितना दूर कंक्रीटिंग करते हैं और कितना दूर सॉइल फिलिंग करते हैं, तो ये आठ सौ एम एम हम लोग कंक्रीटिंग करते हैं। चौथा क्वेश्चन होता है कि guy insulator की दूरी धरती से कितनी होती है, तो guy insulator की दूरी धरती से आपकी तीन हज़ार पचास एम एम की होती है, ठीक है। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि stay कितना दूर लगाते हैं, मतलब पोल से stay की दूरी कितनी होनी चाहिए। तो इसका कोई सटीक आंसर नहीं है, इसका आप यही आंसर दे सकते हैं कि सर इस ये stay के एंगल पे डिपेंड करता है कि हम उसका एंगल कितना ले रहे हैं। थर्टी डिग्री एंगल ले रहे हैं उसका वैल्यू अलग होगा, अगर फोर्टी डिग्री ले रहे हैं उसका वैल्यू अलग होगा, ट्वेंटी डिग्री ले रहे हैं तो उसका वैल्यू अलग होगा। तो अकॉर्डिंग टू एंगल उसका लेंथ और अकॉर्डिंग टू एंगल के हिसाब से वायर की लंबाई डिसाइड होती है। तो पिछला वीडियो होता आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर इसमें फिर भी stay को लेके कोई डाउट होता है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you.